Hello and welcome back to Study Time Only. दोस्तों स्वागत है आपका एक बार फिर से स्टडी टाइम ओनली में, जहां हम डिस्कस करेंगे vision ias की pt365। यहाँ पे हम अपडेटेड क्लासरूम स्टडी मटेरियल को डिस्कस करेंगे, जिसके अंदर हम MARCH से लेकर MAY तक के 2020 के सभी इंपॉर्टेंट current affairs को डिस्कस करेंगे। पार्ट फर्स्ट हमारा आ चुका है। अगर आप लोगों ने अभी तक पार्ट फर्स्ट नहीं देखा है तो playlist में जाके फट-, पहले से पार्ट फर्स्ट देख लीजिए। नीचे कमेंट सेक्शन, अ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दे रखी, तो वहाँ से आप देख लीजिए। इसके अंदर अंदर हमने POLITY एंड कॉन्स्टिट्यूशन को डिस्कस कर चुके हैं। आज हम डिस्कस करेंगे इंटरनेशनल रिलेशन एंड सिक्योरिटी। तो ये वाला टॉपिक हम देखने वाले हैं, I R and security. तो देखते हैं, आ, इस टॉपिक में से कितना हम कवर आज कर पाते हैं और कोशिश करेंगे जल्दी इसको ख़त्म करने की। चलिए स्टार्ट करते हैं। आ, इंटरनेशनल रिलेशन, ठीक है। अब देखिए इंटरनेशनल रिलेशन एंड सिक्योरिटी, पहला हमारा टॉपिक है 2.1 इंडिया एंड इट्स नेबरहुड। इंडिया और उसके नेबरहुड की बात की जा रही है, ठीक है, आसपास पड़ोस वाले देशों के। अब पहला इशू निकल के आता है गिलगित बल-, अ, बल्तिस्तान का इशू निकल के आता है। ये क्या है? India lodge a strong protest against Supreme Court of Pakistan order on the Gilgit Baltistan region. अब यहाँ पे क्या हो रहा है, चीज़ें अब आपके आगे कैसे निकल के आई हैं, क्या इसके अंदर पॉइंट्स हैं, क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें आपको याद रखने के। अब सबसे पहले गिलगित बल्तिस्तान कहाँ पे है, कैसा है बताऊँ। The region is was a part of princely state of Jammu and Kashmir. Gilgit Baltistan क्या है, जम्मू कश्मीर का एक पार्ट है, छोटा सा रीजन है, ठीक है। जीबी, अब मैं आपको जीबी जीजी बोलूँगा या फिर गिलगित बोलूँगा, ठीक है। Uh, it has been a Pakistan control since, uh, 4 November 1947 से वो उसके ऊपर कंट्रोल कर रहा है, गिलगित बल्तिस्तान तो एक तरीके से कंट्रोल कर रहा है। क्लियर हो रहा है आपको, ठीक है। Uh, it was renamed North, uh, Northern areas of Pakistan and put direct control of the Karachi और कराची के रूल में ये जनरल चीज़ें हैं, कैसा क्या है, ठीक है। After GB empowerment self government order 2009, uh, North Eastern Gilgit Baltistan it provides a legislative assembly and council. अब हो क्या रहा है कि यहाँ पे अगर मैं आपसे एक एग्जांपल दूँ तो 370 धारा हटा दी, हटा दी और यूटी पूरा बना दिया जम्मू कश्मीर को, लद्दाख रीजन और जम्मू कश्मीर कर दिया। पूरा जो जम्मू कश्मीर है वो इंडिया के अंदर आ गया एक तरीके से अब, अ, और इंडिया के मैप के अंदर पूरा अच्छी तरीके से आ गया है, ठीक है। तो इस पे इशू जो है अराइज किया जा रहा है पाकिस्तान के द्वारा। तो यहाँ पे बताया जा रहा है कि जैसे अगर मैं बात करता हूँ, India maintain the entire UT of the Jammu Kashmir and the Ladakh including the area of Gilgit Baltistan and integral part of India कर दिया गया है। जिससे गिलगित बल्तिस्तान से च-, सी पी ई सी जो चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर है वो भी यहाँ से पास होता है। सियाचिन ग्लेशियर जो है लोकेटेड है गिलगित बल्तिस्तान के पास, ठीक है। और रिसेंटली चाइना पाकिस्तान ने क्या किया है, चाइना ने और पाकिस्तान ने इनने क्या किया है, साइन किया है अकॉर्ड, ठीक है। Construct Diamer Bhashan dam in Gilgit Baltistan region on river Indus, Indus river बनाने के ऊपर। तो इसके ऊपर कंसर्न जाहिर किया जा रहा है, वही इसलिए ये न्यूज़ में था जो हमने डिस्कस कर लिया। तो हो सकता है अगर कोई को क्वेश्चन पूछ लिया जाए कहाँ है कैसा है तो आपको पता होना चाहिए।
इंडो नेपाल टेरिटोरियल डिस्प्यूट काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रहा है और हम लोगों ने बहुत अच्छे से अपने द हिंदू एनालिसिस के अंदर सारी चीज़ों को डिस्कस भी किया है। यहाँ पे देखिए नेपाल ने क्या किया है रिसेंटली, अभी नेपाल ने अपना एक मैप जा, जाहिर किया है, ठीक है। अब नेपाल ने मैप को जाहिर किया, अपने नया मैप लेके आई, उसके अंदर ये जो तीन रीजन है उसको इसने रख दिया है, ठीक है। मैं आपको तीनों रीजन अच्छे से करके दिखा देता हूँ, ठीक है। ये है, ये है लिम, लिम्पिया, लिम्पियाधुरा हो गया, एक काला पानी हो गया और एक लिपुलेख। ये तीन, एक लिपुलेख जो पास है यहाँ पे, ये नेपाल जो है अपने पार्ट में जोड़ने की कोशिश कर रहा है और उसे बोल रहा है integral part of the Nepal, ऐसा कह रहा है, ठीक है। नेपाल, लिपुलेख और लिम्पियाधुरा, तो ये है। और जो कि तीनों के तीनों कहाँ है, हमारे उत्तराखंड में है, ऑल आर इन उत्तराखंड। और जो सुस्ता रीजन है वो बिहार के अंदर है। सुस्ता थोड़ा सा डिस्प्यूट है, जो हम अगर मैं बात करता हूँ इंडिया और नेपाल का टेरिटोरियल डिस्प्यूट की, तो यही चार पॉइंट थे, एक काला पानी, लिपुलेख और लिम्पियाधुरा, ठीक है, जिसमें से तीन जो है नेपाल ने अपने मैप के अंदर इंक्लूड कर लिया गया है। सुस्ता जो है बिहार के साथ जो डिस्प्यूट है, बिहार रीजन के साथ जो कनेक्टेड है उसका डिस्प्यूट है, उसके ऊपर अभी कोई बात नहीं की गई है, ठीक है। तो यही सारी चीज़ें हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं। काला पानी एरिया की अगर मैं बात करता हूँ आपसे, तो is the largest territorial dispute between the India and Nepal. Nepal और इंडिया के बीच में लार्जेस्ट टेरिटोरियल डिस्प्यूट है, ठीक है। ट्राई जंक्शन बनता है ये काला पानी में, इंडिया मतलब एक तरीके से इंडिया, नेपाल और चाइना, ठीक है, इंडिया, नेपाल और चाइना, यहाँ पे ट्राई जंक्शन बनता है, जाके मिलते हैं, तो उसे हम कहते हैं काला पानी रीजन है वहाँ पे। क्लियर हो गया। सुस्ता जो है बिहार के पास है, bank of the river और गंडक के, ठीक है, तो ये आपको पता होना चाहिए। अब इसमें Nepal consider the 1860 treaty of Sugauli. अब नेपाल कंसिडर करता है 1816 की ट्रीटी सुगौली ट्रीटी। इसके अनुसार क्या हुआ था, साइन बिटवीन द गोरखा, गोरखा जो रूलर्स हुआ करते थे काठमांडू के अंदर, मतलब नेपाल काठमांडू के अंदर जो गोरखा रूलर्स हुआ करते थे, और ईस्ट इंडिया कंपनी जब हमारे यहाँ ब्रिटिश राज किया करती थी उस टाइम जब दोनों ने साइन किया था, तो ये दोनों के ऊपर साइन किया गया है as the only authentic document on boundary delineation. तो ये एक ऑथेंटिक डॉक्यूमेंट है, ये बाउंड्री हम इसको बनाएंगे। तो ये एक रिवर को ऐसा बाउंड्री मानते हैं यहाँ पे। तो अब उसके रिगार्डिंग हम इन चीज़ों को देखेंगे क्या है। अब जो काली रिवर है, जो मैं जो या फिर इसको महाकाली रिवर भी कहते हैं, तो इसको यहाँ पे माना जाता है। तो इंडिया कहता है, India was the river Kali called the Mahakali, Nepal was demarcated the north western border, north western border है। तो ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। लेकिन अब वो कहता है कि रिवर का ये वाला पार्ट भी जो हमारा है, ठीक है, नेपाल इस तरीके से कहता है, लेकिन वो हम इसको रिवर को ही मानते हैं। और रिवर इस तरीके से दो पार्ट में डिवाइड हो गया यहाँ पे आगे जाके, ठीक है। Nepal consider the source of the Kali river, जो सोर्स है काली रिवर का, उसमें डिस्प्यूट निकल के आ रहा है कि लिम्पियाधुरा में इसको सोर्स मानता है, which is the higher in altitude than rest of the river flowing.
All the three areas Limpiyadhura, Lipulekh, Kala Pani are considered to be the east of the Kali river. वो आ, मानते हैं कि ये यहाँ से निकली है और ये सारी चीज़ें ईस्ट में है, इसलिए ये हमारा हो जाता है, नेपाल का कहना ये है। लेकिन वहीं पे इंडिया का क्या कहना है वो हम देख लेते हैं। India on the other side says the border began at Kala Pani which, which India says is where the river began. जहाँ से रिवर स्टार्ट होती, मतलब काला पानी से, आप कहीं से भी नहीं स्टार्ट कर लेंगे कि यार बीच में आया और आपने बोला कि हाँ नहीं यहाँ से आप ओरिजिन मान लीजिए, रिवर पहले से स्टार्ट हुई है काला पानी रीजन से। तो Kali originate spring below well below the Lipulekh pass से ये ओरिजिनेट होती है एंड सुगौली ट्रीटी के अनुसार does not demarcate the area of north east stream. तो ये आपको पता होना चाहिए। तो सुगौली ट्रीटी के अनुसार वो नॉर्थ ईस्ट रीजन में नहीं आता, डिमार्क नहीं होता है। तो ये इंडिया का कहना है। तो ये एक तरीके से जो बॉर्डर का डिस्प्यूट है आपको समझ में आ रहा होगा, ठीक है। एडमिनिस्ट्रेटिव एंड रेवेन्यू रिकॉर्ड्स की मैं बात करता हूँ अगर, तो nineteen century so the Kala Pani was the Indian side and counted the part of Pithoragarh district of now in Uttarakhand. तो इसे चाइना ने भी माना था सॉवरेन पार्ट ऑफ इंडिया, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है कि चाइना ने भी इसको सॉवरेन पार्ट ऑफ इंडिया माना था, 2015 के अंदर स्टेटमेंट दी थी। और जो काला पानी रीजन है वो इंडियन साइड में आता है, पित्तौड़गढ़ डिस्ट्रिक्ट के अंदर, उत्तराखंड, उत्तराखंड के पित्तौड़गढ़ डिस्ट्रिक्ट के अंदर ये चीज़ आता है। तो अगर कभी क्वेश्चन पूछ लिया जाए तो ये आपको पित्तौड़गढ़ डिस्ट्रिक्ट जरूर याद रखना है, ठीक है। आप मैप एक बार देख सकते हैं फटाफट, देखिए ये हमारा मैप हो गया, ठीक है। इसको मैं आपको अच्छे से दिखाता हूँ, ठीक है। ये हो गया आपका इंडिया, ठीक है, ये नेपाल हो गया, ये चाइना हो गया। ये देखिए ये करनाली, धीरा, महादेव, ये सब एक बार आप देख सकते हैं, ठीक है। पोखरा यहाँ पे हो गया, यही ग्रेट हिमालयन की रेंज है, माउंट एवरेस्ट हो गया, ठीक है। तो एक बार आप इसको नज़र मान लीजिएगा जिससे आपको सारी चीज़ें क्लियर होती जाए, ठीक है। चलिए इंडिया नेपाल बॉर्डर की अगर मैं बात करता हूँ, India Nepal share approximately 1800 kilometre long open border running along West Bengal, Uttar Pradesh, Bihar and Sikkim. Question raise हो सकता है कि इंडिया और नेपाल कितने इंडिया नेपाल जो है इंडिया के कितने स्टेट से बॉर्डर टच करता है, तो आपको पता होना चाहिए वेस्ट बंगाल, उत्तर प्रदेश, बिहार, सिक्किम एंड उत्तराखंड। क्लियर हो गया? तो ये चीज़ आपको पता होना चाहिए। It was after the Peace of Friendship Treaty 1950, two countries increased the well identified, formally accepted open border between them. हमारे यहाँ एक कह सकते हैं फ्रेंडशिप ट्रीटी साइन है इंडिया नेपाल के बीच में, एक फ्रेंडशिप ट्रीटी है, ओपन बॉर्डर है, एक दूसरे के लोग यहाँ पे यहाँ से वहाँ, वहाँ से यहाँ आ जा सकते हैं। तो ये काफ़ी अच्छे पॉइंट्स है जो आप अपने आंसर राइटिंग में लिख सकते हैं कभी भी, ठीक है। रोटी बेटी का रिश्ता है हमारे यहाँ, ऐसा कहा जाता है, ठीक है। इंडिया चाइना बॉर्डर डिस्प्यूट की अगर मैं बात करता हूँ तो border tension between China and India come to forefront once again following ongoing stand off between the India और चाइना का जो निकल के आया है एलएसी के रिगार्डिंग, ठीक है। तो ताना तानी मच गई थी, काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में था, आप लोगों ने ये न्यूज़ सुनी होगी, ठीक है। तो आगे हम इसको डिस्कस करते हैं, ठीक है। चाइना इंडिया डिस्प्यूट क्या है, अब देखिए आपको मैं ये चीज़ बहुत अच्छे से दिखाता हूँ, ठीक है।
ये है अक्साई रीजन वाला पार्ट, ये हमारे जम्मू कश्मीर का पार्ट हो गया इस तरीके से आप, ठीक है, ये जम्मू कश्मीर वाला पार्ट है। आपको ये पाकिस्तान ने ऑक्यूपाइड करके रखा है, ये वाला पार्ट चाइना के कंट्रोल में है, ये अक्साई रीजन है, ये गलवान वैली है यहाँ पे, आ, दी, ये दीपसांग हो गया, ये हॉट स्प्रिंग हो गया, ये पेंगोंग पेंगोंग सो लेक हो गया। यहाँ से डिस्प्यूट हमारा निकल के आता है। क्लियर हो रहा है। लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल है ये जो चली है ब्लैक ब्लैक, ये आपको मैं दूसरे कलर से दिखाता हूँ, ठीक है। तो ये जो है ये लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल है, ठीक है। लेकिन एक्चुअल में होना कहाँ चाहिए, डिस्प्यूटेड टेरिटरी कौन सी है, तो ये हमारी जो है टेरिटरी डिस्प्यूटेड है, ये वाली जो टेरिटरी है ये पूरी डिस्प्यूटेड टेरिटरी है, ठीक है। आपको ये चीज़ क्लियर हो गई होगी। अब हम देखते हैं इसमें क्या ऐसा है कि इतना ज़्यादा डिस्प्यूट निकल के आ रहा है, क्यों ऐसा बताया जा रहा है, तो क्यों न्यूज़ में वो हम देखते हैं। गलवान रिवर वैली के चाइनीज सोल्जर आ गए थे और आपस में तनातनी मच गई थी, काफ़ी लोग जो है यहाँ पे घायल हुए, मारे गए, ये सारी चीज़ें हमने देखी थी न्यूज़ के अंदर, हमको सुनने को आई होगा, ठीक है। इंडिया चाइना बॉर्डर डिस्प्यूट अगर क्वेश्चन आता है इसके ऊपर, कैसा क्वेश्चन आएगा, हम फोकस करेंगे क्वेश्चन के ऊपर, ठीक है। हाँ, हम जो बोलते हैं चाइनीज़ के अनुसार और इंडिया के अनुसार मैं अलग अलग बताता हूँ, ठीक है। Chinese control territory India consider LAC to, आपको मैं अच्छे समझाता हूँ ये, ठीक है। इंडिया जो है एलएसी की जो लेंथ है वो कितना मानता है, 3488 किलोमीटर। अगर आपको आए कि कितना एलएसी की लेंथ है, ठीक है, चाइना के साथ, तो आपको बताना है 3488 किलोमीटर। वाइल चाइना कितना मारता है, 2000 किलोमीटर माँगता है। तो अगर ऑप्शन में आता है, दोनों ऑप्शन है, तो आपको 3488 करेक्ट करके आना है, क्योंकि हम जो मानते हैं हम उसको ही मानेंगे, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। एलएसी डिवाइड करती है तीन सेक्टर में, आपको पता होना चाहिए, वेस्टर्न, ईस्टर्न और मिडिल। एक ये वेस्टर्न रीजन हो गया, ये ईस्टर्न रीजन हो गया और ये मिडिल, तीन रीजन में हमने डिवाइड कर दिया। क्लियर हो गया बाउंड्री। अब हम इसको आपको अच्छे से मैं आपको समझाता हूँ यहाँ पे, ठीक है। The boundary dispute with the western seat, अब पहले वेस्टर्न देखेंगे, फिर ईस्टर्न देखेंगे और देन फिर हम मिडिल रीजन देखेंगे। क्लियर। तो यहाँ पे आपको मैं समझाता हूँ। The boundary dispute in western sector, western sector के अंदर जहाँ बाउंड्री डिस्प्यूट जो लद्दाख वाला हमारा रीजन है, जम्मू कश्मीर लद्दाख के पास का जो रीजन है वो है, वहाँ पे जॉनसन लाइन जो है प्रपोज करी है ब्रिटिश ने 1860 में, extended Kullu Kunlun mountains and Puks Aksai Chin in the princely state of Jammu Kashmir. तो हम जो मानते हैं वो कौन सी लाइन मानते हैं, जॉनसन्स लाइन मानते हैं। आपको ध्यान से सुनना है, जॉनसन लाइन जो है हम उसे मानते हैं कि ये हमारी जॉनसन लाइन है। अब आपको मैं बताता हूँ जॉनसन लाइन है कौन सी। तो ये जो लाइन है ये आपको दिख रही होगी, ये जॉनसन लाइन है, ठीक है। तो इसलिए हमारा ये पूरा जम्मू कश्मीर ये हमारा पार्ट हो जाता है। लेकिन चाइना वहीं पे ये बोलता है कि ये जो है एलएसी जो है, एलएसी को वो एक्चुअल लाइन मानता है और ये बोलता है इसको हम इसको मानेंगे। तो ये कब साइन हुई थी इसको भी मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। तो ये एक तरीके से मैकडोनाल्ड लाइन है, ठीक है। तो ये आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। देखिए चाइना एक्सेप्ट करता है मैकडोनाल्ड लाइन, तो ये मैकडोनाल्ड लाइन है। अगर क्वेश्चन पूछा जाए मैकडोनाल्ड लाइन कहाँ है, जॉनसन लाइन कहाँ है, तो आपको पता होना चाहिए कौन किसको मानता है, कैसा क्या है। बस आपको यही चीज़ें याद रखनी है। क्लियर। मिडिल सेक्टर की बात करता हूँ तो हिमाचल प्रदेश एंड उत्तराखंड आ जाता है इसके अंदर, ठीक है। द डिस्प्यूट छोटा छोटा सा डिस्प्यूट, ऐसा कुछ खास नहीं, तो इसमें ऐसा कुछ खास देखने की जरूरत नहीं है, ठीक है।
Dispute in the eastern sector में वो जो है चाइना जो है अरुणाचल प्रदेश और सिक्किम को अपना पार्ट मानता है, कहता है मैकमोहन लाइन अरुणाचल प्रदेश को अपना लाइन मानता है, जबकि ऐसा कुछ है नहीं, ठीक है। तो छोटा सा डिस्प्यूट है जो आपको इतना ज़्यादा समझने की कोशिश नहीं करना है। Representation of China India and Tibet in Shimla, ठीक है। देखिए इसमें सबसे ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट है वो है बॉर्डर डिस्प्यूट सेटलमेंट मैकेनिज्म। हमने कितने चाइना के साथ बॉर्डर डिस्प्यूट जो मैकेनिज्म है साइन किए हैं वो आपको पता होना चाहिए। इसके ऊपर क्वेश्चन मैं मुझे श्योरिटी है कि आ सकता है, ठीक है। पहला है 1993 का एग्रीमेंट, क्या है? Maintenance of peace and tranquillity along the LAC line, पहला आपको याद हो गया, ठीक है, 1993 का एग्रीमेंट। सेकंड है 1996 का एग्रीमेंट, क्या कहता है? एग्रीमेंट कॉन्फिडेंस बिल्डिंग हमें मेजर करना है military field along the LAC line, मतलब हम वहाँ पे कोई ऐसा शांति से रहेंगे और पीस तरी-, पीसफुल तरीके से, ये सारी चीज़ इसके अंदर बताई गई हैं, ठीक है। 2005 के अंदर क्या है? Protocol on modalities for the implementation of the confidence building measure and military field along the LAC. तो ये आपको याद रखना होगा। एक प्रोटोकॉल बनाया गया है कि कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर करने के लिए किस तरीके से एक दूसरे का फील्ड लाइन अलोंग रहेगी, कितनी दूरी तक रहेगी, वो सारी चीज़ें हमने बात करी। फिर दो हज़ार बारह, बारह में हमारा एग्रीमेंट साइन होता है on the establishment of the working mechanism of conciliation and coordination of India China border affair. Then finally 2013 में बॉर्डर defense कोऑपरेटिव एग्रीमेंट। तो ये सारे एग्रीमेंट आपको याद रखना है, कम से कम आपको, अ, ईयर जरूर याद रखना है इसके। 1993 में, अ, peace along the, LAC line tranquillity, ठीक है। 1996 में एग्रीमेंट कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर, ninety, 2005 में प्रोटोकॉल मॉडलिटीज हो गया, 2012 में एग्रीमेंट एस्टेब्लिश वर्किंग मैकेनिज्म हो गया, और 2013 के अंदर, अ, बॉर्डर defense कॉपरेशन एग्रीमेंट। तो ये एग्रीमेंट्स के नाम याद रखना है, ठीक है। कुछ और फैक्ट्स हम लोग फटाफट देख लेते हैं कि ये जो हमारा साल था 2020, इसको हमने क्या माना था, 17 year of the diplomatic relationship between China and India. 2020 को और हमने देखा था, पढ़ा था पहले ही कि China India year of culture and people to people exchange हम इसको मनाएंगे। और पेंगोंग त्सो लोग लोकेटेड लद्दाख the height of 4000, ये याद करने की जरूरत नहीं है, ठीक है ना। LAC world highest salt water lake है, आप इन्फॉर्मेशन के लिए देख सकते हैं, ठीक है। LAC between India China passes through this lake, जो एलएसी है वो इस लेक के थ्रू पास होता है, ये आपको पता होना चाहिए, क्लियर। अब हम देखेंगे BRI, that is belt and road initiative, इसके अंदर क्या है और कितने पॉइंट्स वो देखेंगे। देखिए बेल्ट रोड इनिशिएटिव चाइना का इनिशिएटिव है। अब कोविड नाइन्टीन की वजह से, पेंडेमिक की वजह से, प्रॉब्लम इकोनॉमिक स्ट्रेस निकल के आ रहा है। अब आपको इसमें अब मैं एक एक चीज़ ऐसा पढ़ के सुनाऊंगा तो थोड़ा सा लेंदी हो जाएगा, इसलिए हमको समझना नहीं है इतना ज़्यादा, ठीक है। इसमें क्या समझना है, ये बी आर आई है, बेल्ट रोड इनिशिएटिव है। इसके अंदर आ, क्या बनाया जा रहा है, रोड बनेगा, रेलवे बनेगा, सारी चीज़ें कनेक्टिविटी की चाइना का, ठीक है। इसके अंदर टोटल 70 कंट्री जो है काउंट करेगा, 65% ऑफ द वर्ल्ड पॉपुलेशन है, तो यही चीज़ याद रखेगा, 65% ऑफ वर्ल्ड पॉपुलेशन, 70% ऑफ द टोटल अकाउंटिंग कंट्री, ठीक है। 1/3 ऑफ द वर्ल्ड जीडीपी आ जाता है। इंडिया, इंडिया ने इसको बायकॉट करके रखा है, इंडिया इसका पार्ट नहीं है। इंडिया के साथ सिर्फ भूटान एक ऐसा देश है जो इसका पार्ट नहीं है, बाकी सब इंडिया के आसपास के जो देश हैं उनने सबने ज्वाइन करके रखा है इसको, ठीक है। इसके ऊपर जो है इन्वायरमेंटल कंसर्न हम जाहिर कर रहे हैं और निकाल के आ रहे हैं कि यार ये प्रोजेक्ट ट्रांसपेरेंट नहीं है, कुछ भी हो जा रहा है, चाइना इसकी कोई इन्फॉर्मेशन शेयर नहीं कर रहा। अब यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे चाइना ने ये न्यू सिल्क रूट जो है बनाया है, ये है बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव, ये जो रोड ये बनाया गया, तो ये बेल्ट रोड इनिशिएटिव है चाइना, तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। ये जो सी पी सी जो पास हुआ है इंडिया से, तो ये ऐसा बताया जा रहा है, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोगों को पता होना चाहिए। Trans boundary river water management हम देख लेते हैं, ठीक है। तो इसके बारे में हम देखते हैं, तो इसके अंदर क्या है, इसके अंदर सबसे मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि जो डैम बनाया जा रहा है चाइना के द्वारा, तो उसकी वजह से हमको प्रॉब्लम आ रही है, तो वो प्रॉब्लम्स को हम देखेंगे यहाँ पे, ठीक है। कैसे कहाँ पे डैम बनाया जा रहा है। देखिए ब्रह्मपुत्र जो रिवर है हमारी, वो कहाँ से ओरिजिनेट होती है, यारलुंग टी सांगपो यहाँ पे तिब्बत में कहा जाता है उसको, चिमायू चिमायुंग दोंग ग्लेशियर होती है। तो चाइना से ऐसे निकलती है, फिर ऐसे घूमते हुए इंडिया में प्रवेश करती है और फिर इंडिया से फिर बांग्लादेश होते हुए फिर गिर जाती है, ठीक है। तो ये इस तरीके चलती है। तो उसके ऊपर जो है प्रोजेक्ट बनाए जा रहे हैं चाइना के द्वारा, हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट। अब हमने उनके साथ अगर कोई ऐसा जो है एग्रीमेंट साइन नहीं किया है, अगर वो प्रोजेक्ट बनते हैं तो हो सकता है कि हमको जो पानी की जो शेयरिंग है वो बहुत कम हो जाए, तो वो एक प्रॉब्लम निकल के आ रहा है, ठीक है। तो हम यहाँ पे कुछ river water cooperation between India and neighbourhood countries देख लेते हैं कि हमने किन किन कंट्रीज़ के साथ, हमारे आसपास की कंट्रीज़ के साथ हमने क्या क्या शेयरिंग एग्रीमेंट किया है। जैसे इंडस वाटर ट्रीटी 1960, याद रखना डेट के साथ, ठीक है, 1960, it is an agreement on cooperation between India and Pakistan के बीच का ये एग्रीमेंट है, providing mechanism resolve the dispute. India Bangladesh joint river commission JRC setup किया गया था 1972 में, treaty of friendship cooperation and peace. Ganga treaty जो है बिटवीन द इंडिया और बांग्लादेश 1996, ये भी एक एग्रीमेंट है, ये हुआ था 1996 के अंदर। Agreement share the surface water of the Farakka barrage near the mutual border, ठीक है। इंडिया और नेपाल के बीच में कोसी एग्रीमेंट 1954 में हुआ हमारा, गंडक एग्रीमेंट 1959 में हुआ, ठीक है। तनाकपुर बैरेज एग्रीमेंट 1991 के अंदर हुआ, महाकाली ट्रीटी 1996 के अंदर ये साइन हुई। तो ये सारी चीज़ें हमने इसको डिस्कस करी। अब इसके अंदर इंडिया भूटान एग्रीमेंट क्या है, जो हमने कंस्ट्रक्शन ऑफ चूका डैम जो है वांगचुंग रिवर के ऊपर हमने बनाया, उनके ऊपर एग्रीमेंट साइन किया, ठीक है, किससे हम भूटान को इलेक्ट्रिसिटी कॉस्ट लो कॉस्ट में इलेक्ट्रिसिटी उनको मिल जाए, फाइनेंशियल उनकी हेल्प हो जाए, इंप्रूव हो जाए, ठीक है। India China water data sharing हमने uh, किया कि 2006 के अंदर India and China has sign an pact under which the China would share hydrological data from 15 May to October 15 every year. तो ये चीज़ हम शेयर करेंगे, हमारा डेटा शेयरिंग वगैरह, तो ये चीज़ हमने साइन करी। Then some of the international treaties and best practices, कुछ इंटरनेशनल ट्रीटीज और बेस्ट प्रैक्टिसेस को देख लेते हैं। अब ऐसा नहीं कि ये चीज़ रटना है आपको, बस अगर आप एक बार सुन लेते हैं तो बहुत सफिशिएंट आप लोगों के लिए। जैसे Berlin rule for the water resource, Result in the revision of Helsinki rules और the international law of association rules of future international water resource. तो एक ये हो गया बर्लिन रूल्स, एक United Nation convention of law of non navigation use of international water resources 1997, तो ये आप एक देख सकते हैं। देन एक है treaty of Amazon corporation in 1978 में साइन हुआ था, जो अलग अलग कंट्री के साथ है, sharing of South America between the Bolivia, Brazil, Colombia, Guyana, Peru, Suriname. तो ये सारे, ये सारी चीज़ जो आपको याद रखना है, ठीक है। मेकॉन रिवर कमीशन साइन हुआ था थाईलैंड, लाओस, कंबोडिया, वियतनाम के बीच में। तो ये I R से रिलेटेड है, अगर आप लिखना उखना चाहें तो इसको आप नोट डाउन कर सकते हैं, ठीक है। सार्क देखिए, सार्क के बारे में अब हम डिस्कस करते हैं। तो नेक्स्ट है हमारा सार्क। अब हम देखेंगे सार्क के अंदर, सार्क का फुल फॉर्म आप लोगों को पता होगा, South Asian Association of Region Cooperation, ठीक है। तो सार्क क्या है, एक तरीके से अब कोविड नाइन्टीन की वजह से इमरजेंसी फंड यहाँ पे इंडिया ने प्रपोज किया है बनाने के लिए, ठीक है। वॉलंटरी बेसिस में सब लोग इसके अंदर कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। और जनरली क्या होगा इसके अंदर कि इंडिया ने इसके अंदर क्या किया है, टेन डॉलर मिलियन, याद रखिएगा टेन मिलियन डॉलर का इनिशियली ऑफर कर चुके हैं इंडिया इसमें कि हम इसमें कंट्रीब्यूट कर रहे हैं। बाकी आप लोग भी इसके अंदर कंट्रीब्यूट करते रहिए। सार्क डिजास्टर इंडिया ने सजेस्ट किया है use SAARC disaster management centre जो कि लोकेटेड है गांधीनगर के, गांधीनगर इंडिया के अंदर, आइडेंटिफाई करने के लिए प्रॉपर जो बेस्ट प्रैक्टिसेस है हम यहाँ से निकालेंगे और शेयर करेंगे। एंट्री, जो भी इंटीग्रेटेड जो डिसीज सर्विलेंस है हर एक जगह इसको शेयर किया जाएगा, ठीक है। तो जो भी अगर किसी को कोई प्रॉब्लम आ रही, कॉमन रिसर्च प्लेटफॉर्म हम तैयार किया जाएगा और एक दूसरे के साथ इंफॉर्मेशन, नॉलेज, एक्सपर्टीज जो होगी वो शेयर किया जाएगा। क्लियर। आईओसी देख लेते हैं हम इंडियन ओशन कमीशन के बारे में। Indian, India has become observer of Indian Ocean Commission. याद रखिएगा इंडियन, इंडिया जो है आईओसी का पार्ट नहीं है, इंडिया जो है आईओसी का ऑब्जर्वर स्टेटस मिला है इसको, एक ऑब्जर्वर है, कंट्री है इंडिया इंडियन ओशन कमीशन के अंदर, ठीक है। तो कौन है इनके अंदर वो हम देख लेते हैं। Indian Ocean Commission is an inter governmental organisation है, क्रिएट किया गया था इसको कब, 1982 के अंदर पोर्ट लुइस डिक्लेरेशन के तहत, ठीक है। आईओसी इंस्टीट्यूशनलाइज किया सेशल्स इन 1984 में। Then general agreement with the cooperation better known as Victoria agreement के नाम से इसे जाना जाता है। कंपोजिशन देख लेते हैं इसका फटाफट। तो यहाँ पे देखिए IOC only the regional organisation of Africa composed of exclusively of five states, ठीक है। यहाँ पे आप लोगों ने हो सकता है इनमें से कुछ के नाम भी ना सुने होंगे आप लोग, ठीक है। द यूनियन ऑफ कोमोरोस, ये क्वेश्चन आ सकता है आपसे, ठीक है। रीयूनियन फ्रेंच इसका ओवरसीज टेरिटरी जो है, रीयूनियन जो है फ्रेंच की ओवरसीज टेरिटरी है। देन मेडागास्कर, मॉरिशस और सेशल्स, ये सभी आइसलैंड, ये सभी इसका पार्ट है, ठीक है। अब देखिए ऑब्जर्वर इंडिया कौन कौन से मेंबर हैं इसके अंदर, चाइना हो गया, यूरोपियन यूनियन हो गया, माल्टा इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन, फ्रैकोफिया हो गया, ठीक है, और इंडिया वगैरह हो गया, जापान, यूएस वगैरह, ये सब इसके जो है ऑब्जर्वर मेंबर हैं। मैंडेट क्या है, to Strengthen the ties and the support of the member state in the part of the sustainable development की ऊपर ये काम कर रहे हैं। Indian Ocean Naval Symposium symposium I O N S के बारे में अगर बात करते हैं, एक वॉलेंट्री इनिशिएटिव है that seeks to increase maritime cooperation among the navies and littoral states of Indian Ocean region by providing open and inclusive forum. देखिए ओपन इंक्लूसिव फोरम यहाँ पे प्रोवाइड किया जाएगा। It has 24 member state. ये चीज़ बिल्कुल अलग है, ये इंडिया इसका पार्ट है, तो क्वेश्चन कंफ्यूज करने के लिए पूछा जा सकता है यहाँ पे कि किस तरीके से जो 24 में आई ओ क्या इंडिया आई ओ एन एस का पार्ट है दे दिया जाएगा और आई ओ सी का पार्ट है दे दिया जाएगा। तो आपको लगेगा यार आई ओ सी का पार्ट नहीं है, आपको चलो याद है ये चीज़, लेकिन आई ओ एन एस का पार्ट भी नहीं है, आपको ऐसा भी लगेगा तो फिर आप उसको गलत करके आ जाएंगे। तो ये आपको नहीं करना है, ठीक है। इंडिया इसका पार्ट है, ये आपको अच्छे से याद रखना है। और इसमें 8 जो है ऑब्जर्वर स्टेट अलग से हैं, ठीक है। इसको 2008 में लॉन्च किया गया था। प्रमोट किया जाएगा डायलॉग, ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस दिया जाएगा, डिजास्टर रिलीफ फंड्स वगैरह, ठीक है, maritime security, information sharing, interoperability, ये सारी चीज़ें इसके अंदर रहेंगी। Security and growth for all in the region. SAGAR, ये अगर आप लोगों ने ध्यान से सुना होगा तो ये सागर जो है टर्म किसने दिया था और इसके ऊपर ऐसा कहा गया था कि मोदी जी जो हैं इस तरीके के टर्म जो है देने में काफ़ी एक्सपर्ट है, तो ये मोदी जी के द्वारा जो है दिया गया था। इंडियन प्राइम मिनिस्टर हमारे इस, इस टर्म को कॉइन किया था इंडियन प्राइम मिनिस्टर 2015 में ड्यूरिंग द मॉरिशस विजिट में जब वो गए थे, ठीक है। तो ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। इसके अंदर क्या है, it involve the enhancing capabilities to safeguard land and maritime territories and interest को, ये सारी चीज़ें इसके अंदर होंगी, ठीक है। जैसे पायरेसी हो गया, टेररिज्म, इन सारी चीज़ को डील करेंगे। क्लियर। नेक्स्ट है हमारा इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन और इंस्टीट्यूट देखेंगे कौन कौन से इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन इंस्टीट्यूट है। तो पहला है United Nation Relief and Work Agency. India has given US dollar two million in aid to UNRWA working for the welfare of Palestine refugees amidst of corona यहाँ पे क्राइसिस, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। Clear. United Nation Relief and Work Agency UNRWA के बारे में थोड़ा सा बात कर लेते हैं। इसको टू मिलियन डॉलर जो है इंडिया के द्वारा दिया गया है यहाँ पे। अब ये क्या है, UNRWA created 1945 49 दिसंबर में क्रिएट किया गया है यूनाइटेड नेशन के द्वारा। Relief for the human development agency है एक तरीके की। क्लियर। यूनाइटेड नेशन रिलीफ, तो इसके बारे में हम बात करते हैं। प्रोवाइडर शेल्टर, याद रखिएगा, basic food supplies, medical aid, education, work opportunities for Palestine refugees. जो पैलेस्टीन के रिफ्यूजीज हुआ करते थे उनको ये चीज़ दिया जाता है। तो 5 फील्ड के अंदर यहाँ पे है, जैसे Jordan, Lebanon, Syria, Gaza Strip, West Bank, including the East Jerusalem, इन सब के अंदर जो रहते हैं पैलेस्टीन्स, उन रिफ्यूजीज, उनको ये चीज़ प्रोवाइड करवाई जाती है इसके तहत। तो ये आपको याद रखना होगा, ठीक है।
It is funded almost entirely by the voluntary contribution में इसका फंड किया जाता है यूनाइटेड नेशन के द्वारा और यूनाइटेड नेशन के जो मेंबर्स स्टेट है उनके द्वारा। Clear. Organisation for the prohibition of chemical weapon, ठीक है, तो इसके बारे में हम बात करते हैं OPCW के बारे में। Organisation for prohibition of chemical weapon for the first time explicitly blame Syria for the toxic attack, ठीक है, तो सीरिया को ब्लेम किया जा रहा है टॉक्सिक अटैक के लिए, तो इसलिए ये न्यूज़ में है। और देख लेते हैं और क्या इसके पॉइंट ऊपर पॉइंट हैं। O P C W investigation identification team, I I T जिसे हम कहते हैं इन्वेस्टिगेशन आइडेंटिफाई टीम, ठीक है, तो आई I T वो अपना इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी मत समझ लेना आप, ठीक है, ये अलग है। यहाँ पे क्या बोला गया है, Syrian Arab air forces use the nerve gas to sarin chlorine for the three times of late Maha Syria 2017 के अंदर। तो ये एक कुछ जो है इसके ऊपर आरोप लगाए गए हैं। अब देखते हैं ये कहाँ तक सही है कहाँ तक है, इसको आइडेंटिफाई करने के लिए यहाँ पे बात चल रही है। क्लियर। OPCW हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। ये क्या है, एक implementing body for the chemical weapon convention, कि आप केमिकल वेपन का यूज नहीं करेंगे, कैसा क्या होगा, किस तरीके से प्रोहिबिट है सारी चीज़ें, उसके बारे में बात की जा रही है। हॉग नीदरलैंड में इसका जो हेडक्वार्टर है, convention of prohibition development production, और आप ऐसा नहीं कहीं पे भी डेवलप कर रहे हैं, तो ये सारी चीज़ें फोर्स ये कब आई थी, तो उनतीस अप्रैल नाइनटीन नाइन्टी सेवन को, तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। तो ऐसा नहीं कि आपको बिल्कुल सारी चीज़ें आप रटते हुए बैठी है और बिल्कुल एक एक चीज़ें, तो मैं आपको वही चीज़ें बताऊंगा जो आपके लिए इंपॉर्टेंट होंगी। क्लियर। तो हम फटाफट आप देखते चलेंगे। मॉनिटरिंग केमिकल इंडस्ट्री को ये मॉनिटर करते हैं, जनरली असिस्ट करते हैं प्रोटेक्शन ऑफ स्टेट पार्टीज के अंदर, इंटरनेशनल कोऑपरेशन को देखते हैं, ठीक है। इसको साइन किया गया और रेटिफाई किया गया 193 कंट्रीज के साथ, इंडिया भी इसका पार्ट है, इसको इंडिया ने भी रेटिफाई किया है। तो याद रखना है, अगर क्वेश्चन घुमा फिरा के आ जाए कि इंडिया इसका पार्ट है या नहीं है, तो yes India is a part of this. तो ये क्वेश्चन यहीं से अराइज होते हैं, जैसे अराइज होते हैं वही वही चीज़ हम डिस्कस कर रहे हैं। रिसेंटली कौन सा इसके से बाहर आया है, तो Israel has signed but not ratified the convention. Israel ने साइन तो किया पर रेटिफाई नहीं किया, तो याद रखना है। नॉन सिग्नेटरी स्टेट के अंदर इजिप्ट, नॉर्थ कोरिया और साउथ सूडान आ जाते हैं, ये नॉन सिग्नेटरीज कंट्रीज है, तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। कुछ नाम C W C inter challenge inspection है, ठीक है, स्टेट पार्टी डाउट वगैरह से साथ में काम करते हुए ये आ, इसको आ, काम करते हैं, इंस्पेक्शन करते हैं इसका, ठीक है। OPCW को अवार्ड किए, अवार्ड भी मिला था नोबेल प्राइज इन दो हज़ार तेरह में, पीस पीसफुलनेस के लिए इसको 2013 में अवार्ड मिला था नोबेल पीस प्राइज का। क्लियर। अबाउट सैरिन की अगर मैं बात कर लेता हूँ, सैरिन जिसके ऊपर एक क्या है सैरिन, क्यों इतना ज़्यादा न्यूज़ में है कि सैरिन को उपयोग किया गया है और नर्व गैस, नर्व गैस का क्लोरीन के साथ थ्री टाइम जो है उपयोग किया गया, तो वो हम देख लेते हैं। देखिए, sarin is a clear colourless and tasteless liquid that has no odour and pure form. एक प्योर फॉर्म में क्या होता है, ये कोई कलरलेस रहता है, दिखाई नहीं देता, टेस्टलेस है, आप अगर टेस्ट करेंगे समझ में नहीं आएगा, ठीक है, कोई इसकी सुगंध है, कुछ भी नहीं है एक तरीके से, ठीक है, आप ऐसा समझ लीजिए। How sarin can evaporate into vapour, vapour में चला जाता है, स्प्रेड इनटू इन्वायरमेंट, इन्वायरमेंट में घुल मिल जाता है, हाँ, जैसे हवा होती है उस टाइप से, ठीक है।
Human made chemical warfare agent classified as a nerve agent, इसको हम क्या कहते हैं, नर्व एजेंट कहते हैं, ठीक है। Nerve agent cause their toxic effect by preventing the proper operation of enzymes that act the body off switch for glands and muscle. अगर हमारी बॉडी के अंदर इस तरीके की चीज़ चली जाती है तो हमारी नर्व्स को क्या कर देगा, एंड का एजेंट है, मतलब उसको रोक देगा एक तरीके से, जो उसका फंक्शन है उसमें, जो ग्लैंड्स वगैरह है उसमें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम जो है क्रिएट कर देगा। तो वही सारी चीज़ इसके अंदर बात की जा रही है। सेरिजिनली, sorry, sarin originally develop in 1938 in Germany ऐसा पेस्टिसाइड्स के रूप में इसको यूज किया गया था। It is also known as GB, ठीक है। तो ये आपको पता होना चाहिए। क्लोरीन क्या है पता ही होना चाहिए, आपको पता ही होगा कि येलो ग्रीन कलर की गैस है। इन सिंक के अंदर डिस्पेंसर ब्रेथेड एयर तो छोटी चीज़ रखने की जरूरत नहीं, ठीक है। मल्टीलेटरल डेवलपमेंट बैंक्स की बात कर लेते हैं हम फटाफट। मल्टीलेटरल डेवलपमेंट बैंक्स, ठीक है। देखिए हमारे पास समय वैसे भी कम बचा हुआ है, तो मैं कोशिश कर रहा हूँ कि आप लोगों को जल्दी जल्दी चीज़ें कवर करवा दूँ और कोशिश कर रहा हूँ कि आपकी कोई भी चीज़ छूटे ना यहाँ पे, इसलिए मैं उन चीज़ों पे ज़्यादा फोकस कर रहा हूँ जो आपके लिए मुझे ऐसा लगता है कि इंपॉर्टेंट है आपके एग्ज़ाम के पर्सपेक्टिव से, इसलिए आप उन्हीं चीज़ों को ज़्यादा फोकस करिए। और एक बार अगर आप रीड कर सकते हैं तो वेल एंड गुड, बहुत अच्छी बात है। जैसे ईडीबी की बात होती है, अगर एशियन डेवलपमेंट बैंक की बात करते हैं हम, ईडीबी क्या है, एशियन डेवलपमेंट बैंक क्या है, इंडिया ने assured, ADB has assured the India to 2.2 billion dollar जो है फाइट करने के लिए कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक से दिए गए हैं, ठीक है। तो ईडीबी के द्वारा एश्योर किए गए हैं। इसको का फाउंडेशन कब हुआ था, 1966, हेडक्वार्टर कहाँ है, मनीला फिलीपींस में। तो याद रख लीजिएगा मनी-, मनीला फिलीपींस में इसका हेडक्वार्टर है। 1966 में इसको फाउंड किया गया है। 67 मेंबर कंट्रीज हैं इंक्लूडिंग 48 फ्रॉम एशियन रीजन। 48 के 48 क्या है एशियन रीजन से हैं और 67 टोटल इसके अंदर मेंबर हैं, ठीक है। एशियन डेवलपमेंट है, लेकिन ऐसा नहीं है कि सिर्फ एशिया की ही कंट्रीज है, बाहर से भी कंट्रीज हैं। 48 कंट्रीज एशिया से हैं, बाकी की कंट्रीज कहाँ से, बाहर से। India is a founding member, मतलब ये बना था तभी तब इसका इंडिया मेंबर था, इंडिया ने ही इसे मिलके बनाया है। क्लियर, ये आपको पता होना चाहिए। 1986 में ये बिगन हुआ था, ये आपको पता होना चाहिए। Opt to become a borrowing member. तो 5 शेयर होल्डर इसमें से अगर कौन है, अगर पूछा जाए कि चाइना पहले नंबर पे आता है या यूएसए पहले नंबर पे आता है इसके अंदर, तो ये गलत है। जापान पहले नंबर पे आता है 15.6% के साथ जो है कंट्रीब्यूशन यहाँ पे शेयर होल्डर जापान का सबसे ज़्यादा है। देन यूएस का है 15.6%, जो है, और then People's Republic of China का अगर हम बात करते हैं तो 6.4% है, इंडिया का 6.3% एंड ऑस्ट्रेलिया का 5.8%। तो ये टॉप है। तो क्वेश्चन पूछा जा सकता है क्या इंडिया इसमें टॉप है, तो ऐसा नहीं है, इंडिया टॉप नहीं है, इंडिया लास्ट, सेकंड लास्ट है, ठीक है। यहाँ पे फोर्थ नंबर पे इंडिया 6.3% के साथ है।
एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक की बात कर लेते हैं। हमने एशियन डेवलपमेंट बैंक की बात कर दी, ए आई आई बी की बात कर लेते हैं। ए आई आई बी ने अप्रूव किया है 750 मिलियन लोन टू इंडिया। 750 मिलियन डॉलर जो लोन, लोन है तो वो सैंक्शन किया है यहाँ पे, तो ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। इमरजेंसी रिस्पॉन्स होता है health system and preparedness project के लिए। तो it was establish in December 2050 but commenced operation in January 2016। Establish किया गया था दि-, अ, दिसंबर 2015 के अंदर, तो ये आपको पता होना चाहिए। क्लियर हो गया। और इसके अंदर currently it has 93 approve member of India is a founding member इसका है। तो ये जनरल चीज़ है, India is a second largest share holder. India यहाँ पे सेकंड लार्जेस्ट शेयर होल्डर है ए आई आई बी का, India second largest share holder है, ए डी बी का नहीं है, ध्यान से सुनना है इसको, ठीक है ना। A I I B with 7.5% voting share, uh, while China hold 26.06 voting share. तो यहाँ पे वोटिंग शेयर्स अलग-अलग हैं, तो ये आपको पता होना चाहिए। इंडिया के पास जो वोटिंग शेयर है वो कितना है, 7.5%, लेकिन चाइना के पास 26.06% वोटिंग शेयर है, जो कि सबसे ज़्यादा है, ठीक है। तो ये आपको पता होना चाहिए। अब एनडीबी की बात करते हैं, न्यू डेवलपमेंट बैंक। देखिए तीनों हमने डिस्कस करी, EDB Asian development bank, then हमने AIIB Asian infrastructure investment bank, then third number पे क्या है, national, uh, sorry new development bank, देखिए NDB. NDB fast tracked financial assistance BRIC countries के द्वारा इसको क्रिएट किया जा रहा है, ये आपको पता होना चाहिए। ब्रिक्स कंट्रीज का नाम याद रख लीजिए, B R I C S, BRICS, Brazil, Russia, India, China and South Africa, इसके द्वारा इसको क्रिएट किया गया है। ये ब्रिक्स कंट्रीज का एक तरीके से बैंक है, आप कह सकते हैं आप, ठीक है। तो 1 बिलियन जो डॉलर है इंडिया को असिस्ट किया जा रहा है यहाँ पे, इमरजेंसी असिस्टेंस के रूप में दिया जाएगा यहाँ पे। NDB is an initiative of BRICS countries signed into the agreement during the sixth BRICS summit. जो सिक्स ब्रिक्स समिट हुई थी वहाँ पे चीज़ बनी थी फोर्ट, अ, फोर्टालेजा के अंदर 2014 के अंदर, तब ये एग्जिस्टेंस में आया है, ठीक है। ये आपको पता होना चाहिए। द फाइव मेंबर स्टेट इसके कौन कौन से हमने डिस्कस किया, ऑब्जेक्टिव क्या, मोबिलाइज द रिसोर्स, ठीक है, BRICS and the other emerging market economic and developing countries, तो ये आपको पता होना चाहिए। हेडक्वार्टर शंघाई के अंदर है, चाइना शंघाई के अंदर, ये आपको पता होना चाहिए। डब्ल्यू एच ओ की बात कर लेते हैं, world health organisation, world health assembly की बात कर लेते हैं। इसके अंदर recently seventy third world health assembly was conduct, which was the first ever virtual summit हुई है, तो ये आपको पता होना चाहिए। W H O adopted resolution for the impartial, independent and comprehensive evaluation के लिए इसमें दिया गया, ठीक है। अब जूनोटिक जो भी आइडेंटिफाई किया जाएगा यहाँ पे कौन कौन से जूनोटिक डिसीजेस हैं, W response pandemic as well as identify zoonotic sources of the, uh, diseases COVID nineteen की, ठीक है, तो ये आपको पता होना चाहिए। It specifically mention evaluate that action of W H O with the time, uh, timelines pertaining the COVID nineteen pandemic, ठीक है, तो ये आपको पता होना चाहिए। और देख लेते हैं इसके अंदर देखिए, इसके अंदर जो सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट ये है कि ट्रिप्स एग्रीमेंट है। ट्रिप्स एग्रीमेंट मतलब trade related aspect of intellectual property right. तो ये जो Doha declaration of TRIPS trip agreement और द पब्लिक हेल्थ से रिलेटेड था, उसे रिमूव कर दिया गया है कि ये आ, ऐसा ना हो कि कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन ना बन पा रही, उसके बेसिस में आप वैक्सीन ना बन पाए, उसके लिए आई I P R मत लगाइए, आप यहाँ पे I P R को हटा दीजिए, ठीक है, जिससे कि जल्दी से वैक्सीन बन पाए, उसका ऑब्स्टिकल ना मत क्रिएट हो, वो सबको बटनी चाहिए, सब तक पहुँचनी चाहिए। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे बात की जा रही है, ठीक है। Doha declaration of the TRIPS agreement and public health की अगर मैं बात करता हूँ, so it was adopted in 2001 by World Trade Organization member. तो डब्ल्यू टी ओ की मेंबर्स के द्वारा इसको अडॉप्ट किया गया था 2001 में, तो आपको पता होना चाहिए ट्रिप्स एग्रीमेंट के बारे में, ठीक है। TRIPS agreement does not and should not prevent member from taking measures to protect public health. तो पब्लिक हेल्थ को प्रोटेक्ट करने के बेसिस में इसको नहीं होता है, तो ये आपको याद रखना पड़ेगा, ठीक है। W W H O executive board की बात करता हूँ, छोटा सा एक इंपॉर्टेंट है कि इंडिया से अभी अगर बात करता हूँ, इंडियन हेल्थ मिनिस्टर जो हमारे थे वो यहाँ पे चेयरमैन बन चुके हैं डब्ल्यू एच ओ के एग्जीक्यूटिव बोर्ड के, ठीक है, चुन के गए हैं। तो ये आपको पता होना चाहिए। जो एग्जीक्यूटिव बोर्ड है जो 34 टेक्निकली क्वालिफाइड मेंबर्स इसके अंदर जाते हैं, थ्री इयर्स टर्म्स के लिए यहाँ पे सेलेक्ट होते हैं, ये आपको पता होना चाहिए। It meets at least twice year, दो साल में दो बार ये मिलते हैं, तो ये आपको पता होना चाहिए। एक साल के अंदर प्राइमरी फंक्शन क्या है बोर्ड का, इंप्लीमेंट करवाना decision of W H O, W H A का, वर्ल्ड हेल्थ असेंबली के जो भी एडवाइस है, सारी चीज़ों को इंप्लीमेंट करवाना। चेयरमैन जो पोस्ट है रोटेशन बेसिस में हर एक साल जो है अलग अलग रीजन को मिलती है, जैसे कि अफ्रीका स्पेसिफिक हो गया, फिर America specific, South East Asia, European, Eastern Mediterranean and Western Pacific. तो इस बार इंडिया का नंबर था तो इंडिया को मिला। क्लियर। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की बात करता हूँ, डब्ल्यू एच ओ की, तो आप सभी लोगों को डब्ल्यू एच ओ के बारे में तो पता ही होगा। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन है जो सारी हेल्थ रिलेटेड चीज़ों को देखती है, कहाँ पे पेंडेमिक निकल के आ रहा है, कहाँ पे क्या है, जो पेंडेमिक जो क्राइटेरिया है वो इन्हीं के द्वारा दिया जाता है, ये स्पेसिफाइड करते हैं। इस स्पेसिफाइड वॉलंटियरी कंट्रीब्यूशन किया जा सकता है, यहाँ पे लार्जेस्ट शेयर डब्ल्यू एच ओ का फंड्स है, ठीक है। कोर वॉलंटियरी कंट्रीब्यूशन यहाँ पे दिया जा सकता है, वेल फंडेड एक्टिविटीज़ यहाँ पे देखने को मिलती है। पेंडेमिक इन्फ्लुएंजा प्रिपेयर्डनेस जो है यही के द्वारा जो है आ, क्या कहते हैं, रूल्स रेगुलेशन जो है, गाइड बेसिक गाइडलाइंस जो है इशू किए जाते हैं। अगर मैं बात करता हूँ करंटली जो who is the biggest contributor in W H O, तो U S is the biggest contributor in the W H O. Question पूछ जा सकते हैं इंडिया का शेयर कितना है, ये पूछा जा सकता है। तो इंडिया का शेयर कितना है, वन परसेंट भी नहीं है, मतलब आधा परसेंट भी नहीं है, zero point four eight percent जो है इंडिया का शेयर है। और सोचिए यूएस का शेयर कितना है, fourteen point six seven percent. तो आप सोच सकते हैं कितना ज़्यादा इम्पैक्ट करता है, ठीक है, यूएस का शेयर कितना ज़्यादा है, ठीक है, तो आप ये देख सकते हैं।
तो यही सारी चीज़ें थी तो जो आपको पता होना चाहिए। और इससे इससे एरिया ऑफ मैक्सिमम मनी जो है एलोकेट की है डब्ल्यू एच ओ के द्वारा, वो है पोलियो एरेडिकेशन में twenty six point five one percent, फिर then essential health nutrition service के अंदर twelve point zero four percent and preventive disease vaccine के अंदर एट पॉइंट एट नाइन परसेंट। तो ये आपको याद रखना होगा। क्लियर। इंटरनेशनल इवेंट्स की बात कर लेते हैं। यहाँ पे यूनाइटेड नेशन 75 और देखिए यहाँ पे यूएन 75 क्या है आपको मैं बता दूं, resolve to combine our efforts. यहाँ पे डायलॉग है resolve to combine our efforts को, तो अभी सभी सबके एफर्ट्स को कंबाइन करने की बात की जा रही है, तो यही सारी चीज़ें हैं इसके अंदर। अब देखिए यहाँ पे निकल के आता है कि किस तरीके से हमारा फ्यूचर होना चाहिए। तो anyone can join the conversation को इन 193 यूनाइटेड नेशन मेंबर्स के अंदर कोई भी इसको ज्वाइन कर सकता है ऑनलाइन ऑफलाइन मोड में, ठीक है। यूएन 75 डॉलर थ्री बिग क्वेश्चन यहाँ पे, what kind of future do we want and create, are we on track, क्या हम सही तरीके से ट्रैक में हैं, क्या हम किस तरीके के फ्यूचर चाहते हैं, what action is need to bring that, क्या एक्शन हमें लेना पड़ेगा। तो ये सारे ये क्वेश्चन हमारे पास है, इसके तो तीन बड़े क्वेश्चन के हमको आंसर देने हैं। It has the following three components, इसके तीन कंपोनेंट्स जैसे कनेक्टिंग पीपल्स को पीपल टू पीपल कनेक्टिविटी बनाई जाए, amplify their voice and creating an open channel for people, हर आदमी को बोलना अधिकार होना चाहिए, वो अपना व्यूज़ रख सके, इंस्पायर करे, अपने एक्शन से आप इंस्पायर करिए लोगों को, ठीक है। तो ये सारी चीज़ इसके अंदर। ओपन स्काई ट्रीटी आप सभी लोगों को पता होगा, देखिए जनरली यूएस और रशिया के बीच में हुई थी, ठीक है, ओपन स्काई ट्रीटी यूएस और रशिया के बीच में, ठीक है। तो आपको ये बता देता हूँ इसमें क्या होता है, स्काई में आ, किसी भी एक कंट्री को दूसरी कंट्री के ओपन स्काई में विदाउट अनआर्म्ड, या याद रखना अनआर्म्ड, इसका मतलब होता है आर्म एनिमेशन लिए बिना जो है ऊपर ऐसे ऐसे घूम के आ सकते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे हैं। ये इस चीज़ का वायलेशन कंट्री एफ्रेंजिलिटी थोड़ा सा वायलेशन हो रहा है, इसलिए ये न्यूज़ में थी, तो आपको पता होना चाहिए कि ठीक है। तो शॉर्ट नोटिस पीरियड में जो है अनआर्म्ड रिजर्वेशन हो सकता है, फ्लाइट के थ्रू आप देख सकते हैं कि यार वहाँ पे क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है, ऐसा तो नहीं है बहुत सारी चीज़ें आप क्रिएट कर रहे हो। तो वही ओपन साइन थी जी 1992 में साइन हुई थी, इफेक्ट 2002 से इफेक्ट में आई है। करेंटली इसके अंदर 34 स्टेट जो है पार्टी है ट्रीटी के, 35 जो है अभी रिसेंटली बना है वो कौन है, किर्गिस्तान, किर्गिज सॉरी किर्गिस्तान जो था 35 जो किर्गिस्तान था वो इससे बाहर आ चुका है, बट नॉट रेटिफाइड, अभी तक रेटिफाइड नहीं किया है, इसने साइन तो किया है पर रेटिफाई नहीं किया, तो ये आपको पता होना चाहिए। Clear. Then India China is not a member, India और चाइना इसके मेंबर नहीं है, इंडिया भी मेंबर नहीं है, चाइना भी मेंबर नहीं है, तो ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। आगे चलते हैं, बायोलॉजिकल वेपन कन्वेंशन बी डब्ल्यू सी की बात करते हैं तो 26 मार्च को फोर्टी फिफ्थ एनिवर्सरी थी, ठीक है। बायोलॉजिकल वेपन कन्वेंशन जब से फोर्स में आया है तो आपको पता होना चाहिए।
कैसे एग्रीमेंट है? First multilateral dis disarmament treaty, पहला ऐसा डिसआर्मामेंट ट्रीटी। डिसआर्मामेंट का मतलब होता है कि आप आर्म्स को ख़त्म करिए, ठीक है, जो भी आपकी जो बंदूक वगैरह है, मिसाइल हो गई, ये सारी चीज़ जो है आर्म्स को ख़त्म करने की बात है ये ट्रीटी, ठीक है। Entire category enter into force 26 March 1975, 26 March 1975 से ये फोर्स में आई है। करंटली 183 स्टेट पार्टीज हैं। India sign the convention in 1973 and ratify in 1974। तो इंडिया ने साइन और रेटिफाई दोनों किया है, तो आपको पता होना चाहिए। क्लियर। बायोल इसके अंदर बना है कि कौन कौन सी चीज़ों को नहीं कर सकते, stock piling, development of acquisition, retention, production, ये सारी चीज़ों को मना है। जो बैन है वो क्या क्या है, बायोलॉजिकल एजेंट और टॉक्सिन नहीं कर सकते, वेपन, इक्विपमेंट, डिलीवरी व्हीकल्स, आप ये सारी चीज़ें नहीं कर सकते, transfer of assistant with the acquiring agent, toxin weapon, ये सारी चीज़ें नहीं होंगी, इसके अंदर बताया गया है, ठीक है। B M C does not ban the use of biological and toxic weapon but reform 1925 Geneva protocol which prohibit such use. तो जब स्टार्टिंग में ये बना था तब तो ऐसा नहीं था, लेकिन जब 1925 का जो जेनेवा प्रोटोकॉल आया तब इसके तहत इसको सारी चीज़ों को बैन कर दिया गया। It also does not ban bio defence programme, तो बायो defense प्रोग्राम को ये बैन नहीं करता है, तो आपको पता होना चाहिए, ठीक है। एनपीटी की बात कर लेते हैं, न्यूक्लियर नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी। अब देखिए इंडिया ने इसका साइन नहीं किया है, आपको मैं पहले पहले फटाफट बता देता हूँ, फिर 50 साल हो चुके हैं इसको, ठीक है, इसलिए इसके ऊपर क्वेश्चन आने की संभावना तेजी से बढ़ जाती है। 1970 में पहली बार फोर्स में आया था। इसका कहने का ये मतलब था कि अब न्यूक्लियर जो है अब एक तरीके से आप बांटा नहीं जाएगा किसी को, और न्यूक्लियर जो है आप न्यूक्लियर वेपन की टेस्टिंग नहीं कर सकते हैं। इंडिया इसका साइन, इंडिया इसका पार्ट नहीं है। सबसे इंपॉर्टेंट बात मैं इसको बता देता हूँ, India is not a part of NPT, India ने साइन नहीं किया है। इंडिया ने बोला है कि देखिए आप या तो आप डिसआर्मामेंट करिए पहले तो, कि जिनके पास है उनको आप ख़त्म करवाइए, नहीं तो क्या होगा कि आगे आने वाले समय में कोई क्रिएट नहीं कर पाएगा, तो दो कैटेगरी तैयार हो जाएगी, हैव और हैव नॉट. मतलब, मतलब ये होता है कि ऐसे ऐसे स्टेट बन जाएंगे, ऐसी कंट्रीज हो जाएंगी जिनके पास न्यूक्लियर वेपन्स होगा, और ऐसी कंट्रीज हो जाएंगी जिनके पास न्यूक्लियर वेपन्स नहीं होगा, और ना वो कभी क्रिएट कर सकती है फ्यूचर में। तो इसकी वजह से क्या होगा, ये जो कंट्रीज होंगे जिनके पास न्यूक्लियर वेपन्स होगा वो थ्रेटन कर सकती है जो कंट्रीज, मतलब इसे डरा सकती, डरा धमका के रख सकती है ऐसे कंट्रीज से जो जिनके पास न्यूक्लियर वेपन नहीं है। अब यहाँ पे पॉइंट आउट निकल के आ रहा था चाइना का। चाइना के पास न्यूक्लियर वेपन था लेकिन इंडिया के पास नहीं था उस टाइम पे, और यही बात हम उठा रहे थे कि यार कल को अगर ये अटैक कर देता तो हम क्या करेंगे, हमारे पास तो कुछ भी नहीं था, हम तो पूरा तो इंडिया तबाह हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। तो ये सारी चीज़ें इसके अंदर बात की जा रही थी, तो इंडिया ने इसको रिफ्यूज कर दिया ज्वाइन करने से, ठीक है। Issue related to the security, security से रिलेटेड इशू को हम फटाफट देख लेते हैं। Draft defence procurement procedure DPP 2020 की अगर मैं बात करता हूँ, मिनिस्ट्री ऑफ defense के द्वारा इसको रिलीज किया गया है डीपीपी 2020, ठीक है। DPP will call the all capital acquisition, इसके अंदर आ जाता है मिनिस्ट्री ऑफ defense का service headquarter from the indigenous source of ex import and except medical equipment. तो मेडिकल इक्विपमेंट्स को छोड़ के बाकी सारी चीज़ों को इंपोर्ट वगैरह यहाँ पे बताया गया है, ठीक है। It will suppress DPP.
2016, जो डीपीपी 2016 था उसको हटा के ये भी नया डीपीपी 2020 आया है, ठीक है। तो ये आपको बताना है, आ, याद रखना है, ठीक है। पहली बार इसको कब इंट्रोड्यूस किया गया था? 2002 में। किसको रिप्लेस करके आया है ये? 2016 वाले को रिप्लेस करके 2020 का बना है डीपीपी। की फीचर्स 2020 के देख लेते हैं, जैसे आईसी है, इंडिजीनियस कंटेंट होना चाहिए, रेशियो मतलब हम चीज़ों को इंडिजीनियस बनाने की बात कर रहे थे, मेक इन इंडिया की बात कर रहे थे इनिशिएटिव को, तो वही सारी चीज़ें इसके अंदर दी गई है कि मेक इन इंडिया को किस तरीके से बढ़ावा देना। न्यू कैटेगरी यहाँ पे तैयार की जाएगी बाय ग्लोबल मैन्युफैक्चर, हमारे बढ़ा जाएगा इंडिया का, कि हम यहाँ से चीज़ों को बनाएं और बाहर हम उस चीज़ को बेचें और वो करें, तो कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू बढ़ाइए। लीजिंग इंट्रोडक्शन, लीज में जैसे देना ना, तो वो मेक इन इंडिया कैटेगरी के अंदर ये सारी चीज़ें इसके अंदर आ जाती हैं, ठीक है। देन नेक्स्ट क्या है? defense टेस्टिंग इंफ्रास्ट्रक्चर स्कीम क्या है? Defence testing infrastructure scheme, defence minister approve the launch of the defence testing infrastructure scheme with outlet of 400 crore of creating testing infrastructure. कि आप इस तरीके से defense के लिए, मतलब एक तरीके से ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार कीजिए, खुद के अंदर इम्प्लीमेंट करिए और चीज़ों को मैन्युफैक्चर करिए। तो वही सारी चीज़ इसके अंदर बात करी है कि इंडिजीनियस मैन्युफैक्चरिंग होनी चाहिए, उसके रिगार्डिंग ये एमएसएमई जो है, माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेज जो है, ये स्टार्टअप वगैरह, इस सबको इसके अंदर इंक्लूड किया गया है, ठीक है। द आप देखिए यहाँ पे <clears throat> the project under the scheme will provide up to 75% जो है गवर्नमेंट से फंडिंग मिलेगा, ग्रांट्स इन एड मिलेगा। आप यहीं पे मैन्युफैक्चर करिए, मतलब जो कहते हैं ना कि इंडियन मेक इन इंडिया का इनिशिएटिव, आप ऐसा कह सकते हैं ये मेक इन इंडिया का इनिशिएटिव है, ठीक है। रिमेनिंग 25% कॉस्ट होता है जो बोन किया जाएगा स्पेशल पर्पस व्हीकल के द्वारा किया जाएगा, ठीक है। State government, India private entities वगैरह के इसके अंदर कॉन्स्टिट्यूट रहेंगे। क्लियर हो गया? तो ये सारी चीज़ें इसके अंदर दी गई हैं, ऐसा कुछ खास नहीं कि आप बिल्कुल रटते हुए बैठिए। जो भी इंपॉर्टेंट फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन होगी जो आपको याद करना होगा वो आपको बता दूंगा। अब ये जो है limited to setting up the test facility D I C only, D I C only के अंदर है, तो छोटी छोटी चीज़ें हैं, ठीक है। बॉर्डर इंफ्रास्ट्रक्चर की अगर मैं बात करता हूँ, बी आर ओ जो, जो भी बॉर्डर के अंदर इंफ्रास्ट्रक्चर बनता है, रोड रेलवे वगैरह बन, बन, बनाया जाता है, वो बी आर ओ के द्वारा ही बनाया जाता है, क्रिएट किया जाता है। तो अगर मैं बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन की बात करता हूँ, बी आर ओ की, तो स्टार्टेड ऑपरेशन 1960 में स्टार्ट हुआ था under the ministry of defence के अंदर। याद रखिएगा रोड है पर ये आ, ये कौन सा मिनिस्ट्री है इसका, defense मिनिस्ट्री है, ठीक है। Providing the road connectivity in the border area के अंदर along the north eastern western frontier region के अंदर, तो ये आपको पता होना चाहिए। कुछ कंट्रीज से जैसे कि फ्रेंडली रिलेशन जो फॉरेन कंट्रीज है वहाँ पे भी जो डेवलप होता है, कंस्ट्रक्शन होता है, वो बी आर ओ के द्वारा ही करवाया जाता है, किया जाता है, जैसे कि भूटान, म्यांमार, अफगानिस्तान, ठीक है। कुछ रिकमेंडेशन है, थ्री रिकमेंडेशन के अंदर दी गई, जैसे आउटसोर्सिंग रोड कंस्ट्रक्शन किस तरीके से हमको तैयार किया जाए, इंजीनियरिंग लेके आ जाए, 100 करोड़ के ऊपर का जो होगा उसको अच्छी तरीके से देख के और ऑप्टिमल कैपेसिटी हम लेते हुए इन सारी चीज़ों को आप काम करेंगे, ठीक है। मॉडर्न कंस्ट्रक्शन के जो प्लांट्स वगैरह होगा वो सारी चीज़ों को यूज करेंगे, लैंड एक्विजिशन, स्टेचुरी क्लियरेंस मिल जाए, तो ये सारी चीज़ें इसके अंदर बात की गई। क्लियरेंस में बाद अप्रूवल और डिटेल प्रोजेक्ट का एक एक चीज़ का, ठीक है। अब देखिए इसके अंदर एक कमेटी का रिपोर्ट है, वो आप याद रख लीजिए।
शिका सिकाटकर कमिटी, सिकाटकर कमेटी के, ठीक है। तो इन्होंने क्या कहा था, it was constituted recommend the measure of enhance combat capacity of rebalance defence expenditure. तो रीबैलेंस किया जाए defense एक्सपेंडिचर को, इसलिए चीज़ किया गया है आर्म फोर्सेस के अंदर, क्योंकि क्या होता था कि बैलेंस नहीं हो पाता था कि बाहर जो है हम अंदर अंदर तो कर लेते थे लेकिन बॉर्डर में करने में बड़ी प्रॉब्लम जाती थी, तो इसलिए हमने एक अलग सी चीज़ क्रिएट करी। तो इसलिए ये चीज़ आपको याद रखना है। Defence budget should be range of two point, इसने रिकमेंडेशन दी थी जो defense बजट होना चाहिए हमारा 2.5 से 3% ऑफ द जीडीपी होना चाहिए। अब देखिए जो रोड बनेगी इसके अंदर वो defense बजट से ही जाएगी, क्योंकि मिनिस्ट्री ऑफ defense के अंदर आता है। तो ये अभी आपको पॉइंट को याद रखना है, ठीक है, आपको कंफ्यूज नहीं होना इन सारी चीज़ों में। Closure of military farm and army postal establishment, ठीक है, मिलिट्री फार्म्स वगैरह जो हो गए, पोस्टल जो बनाए जाते हैं वो सारी चीज़ इसके अंदर आ जाती हैं। Reconstruct civilian workforce in Myanmar, ठीक है, मिलिट्री इंजीनियरिंग सर्विसेज, ये सारी चीज़ें इसके अंदर आ जाती हैं। क्लियर। अब रिसेंट बॉर्डर कंस्ट्रक्शन, हम कुछ, कुछ रिसेंट के बॉर्डर कंस्ट्रक्शन देख लेते हैं, जैसे जोजिला टनल प्रोजेक्ट। तो आपको सिर्फ इसमें दो दो या तीन तीन पॉइंट्स याद रखने हैं, कहाँ बना है जोजिला टनल प्रोजेक्ट आपको ये पता होना चाहिए, ठीक है। गवर्नमेंट इसको प्लान कर रहा है जोजिला टनल प्रोजेक्ट को, कहाँ पे है ये, कहाँ से कहाँ ये टनल जोड़ता है। जनरल एम टू जोल ऑल ईयर कनेक्टिविटी रहेगा लेह और लद्दाख रीजन के अंदर, ठीक है। लेह लद्दाख जो है और श्रीनगर, लेह से श्रीनगर तक के, ठीक है, लेह से श्रीनगर तक के जो रहेगा वो क्या रहेगा, जोजिला, जोजिला, जो, जोजिला टनल, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। और इसमें उसका कुछ रटने वाली ज़रूरत नहीं है कि कितने मीटर का है, आप एक बार देख सकते हैं 3529 मीटर का है, लॉन्गेस्ट बाई डायरेक्शनल टनल है एशिया के अंदर, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। दोपार, दोपारी जियो ब्रिज, ये कहाँ, आप देखिए ब्रिज का नाम भी दिया, आप न्यूज़ में था जस्ट they दिया, तो ऐसा कुछ खास नहीं है कि रटिए, बस आप ये याद रखिए कहाँ है, ये अरुणाचल प्रदेश के अंदर है, स्ट्रेटेजिक ब्रिज है अरुणाचल प्रदेश के अंदर, ठीक है। किस रिवर के ऊपर है, तो सुबनसिरी रिवर के ऊपर है, बस इससे ज़्यादा याद रखने की जरूरत नहीं है, ठीक है। Then कसोवाल ब्रिज, कसो, कसोवल ब्रिज कहाँ है, फोर एट्टी फोर मीटर की ये ब्रिज है, परमानेंट ब्रिज है, रावी रिवर के अंदर है, कसोलबार इंक्लेव इन द पंजाब, ठीक है, पंजाब रीजन के अंदर। तो ये आपको याद रखना है। Ravi is the major tributary of Indus river की मेजर ट्रिब्यूटरी है, रावी रिवर के ऊपर है कसो, कसोवाल ब्रिज। तो यही क्वेश्चन आएगा, जो क्वेश्चन आएगा वही आपको याद करना है, ऐसा नहीं कि आप बिल्कुल पढ़े जा रहे हैं पढ़े जा रहे हैं तो फिर हज़ार चीज़ें याद रखनी नहीं रख पाएंगे, ठीक है। तो वही याद रखना है जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। देन हम देखते हैं रिपोर्ट्स मतलब Stockholm International Peace Research Institute की बात करता हूँ मैं यहाँ पे। तो Stockholm International Peace Research Institute, SIPRI, आप लोगों ने नाम सुना ही होगा, इंडिपेंडेंट इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट है dedicated for the research into conflict armaments, arm control and disarmament से रिलेटेड जो भी चीज़ें निकल के आती हैं उसके रिगार्डिंग ये कन्वेंशन है, ठीक है, इंस्टीट्यूट है सॉरी।
तो इसके अंदर रिपोर्ट टाइटल किया गया, एक रिपोर्ट निकाली गई trend in the world military expenditure. तो वर्ल्ड मिलिट्री जो एक्सपेंडिचर है वो बहुत तेज़ी से बढ़ा है, तो वही सारी चीज़ें यहाँ पे बताई जा रही हैं। टोटल मिलिट्री जो स्पेंडिंग है 2.2% होता है ग्लोबल जीडीपी का, जो जाता है वो कहाँ जाता है, मिलिट्री एक्सपेंडिचर के ऊपर जाता है, ठीक है। वर्ल्ड मिलिट्री जो बर्डन है, expenditure share of GDP declining in 2010 to 19, decreasing every year except 2015 and 2019 में, तो थोड़ा थोड़ा गिरा है, तो ये चीज़ बताई गई है। <clears throat> जो सबसे बड़े स्पेंडर्स हैं वो हम देख लेते हैं। 2019 India rank third while USA was the first. जो सबसे ज़्यादा defense के अंदर जिन्होंने खर्चा किया वो पहले नंबर पे यूएसए है और इंडिया का स्थान कहाँ है, तीसरे नंबर पे। इंडिया है the highest military spending in South Asia. South Asia के अंदर इंडिया की सबसे ज़्यादा हाईएस्ट मिलिट्री एक्सपेंडिंग स्पेंडिंग है, तो ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। मिलिट्री बर्डन जो है फल हुई है 2.7% ऑफ जीडीपी इन 2010 टू 2.4% इन जीडीपी बढ़ रही है, तो हमारा एक्सपेंडिचर भी बढ़ रहा है, ठीक है। <clears throat> रिपोर्ट यहाँ पे क्या है, trends in the international arm transfer 2019। India is the world second largest arm importer. याद रखना है इंडिया क्या है, वर्ल्ड का सेकंड लार्जेस्ट आर्म इंपोर्टर है। इसीलिए हमने जो अभी तक बातें करी कि हम इंडिजीनियस आर्म को बनाने वाले हैं, क्रिएट करेंगे सभी defense की चीज़ों को, क्योंकि हम सबसे ज़्यादा बाहर से इंपोर्ट करते हैं लेकिन एक्सपोर्ट बहुत कम करते हैं। <clears throat> इंडिया इंपोर्ट करता है रशिया से एंड यूएस से सिंस 2015, सिंस रशिया से 56%, इसराइल से 14%, फ्रांस से 12%, the major source of the weapons in India, यहीं से हमारे वेपन्स आए हुए हैं। India rank twenty third in the export list. Export list के अंदर हम तेईसवें नंबर पे हैं, लेकिन इंपोर्ट लिस्ट के अंदर हम सेकंड नंबर के अंदर हैं। Narcotics drugs and psychotropic substance NDPS act 1985, ये काफ़ी ऐसा कुछ खास इंपॉर्टेंट नहीं है, बस एक बार देख लीजिए। एनडीपीएस एक्ट 1985 है। अर्लियर जो only way to ban substance relevant purpose of कुछ कुछ ड्रग्स को है, कुछ चीज़ों को ऐसा बैन किया गया, वही सारी चीज़ें इसके अंदर बात की जा रही है। एक्ट के बारे में देखते हैं, prohibit the person of produce, manufacture और कल्टीवेट। ना वो प्रोड्यूस कर सकता है, ना वो मैन्युफैक्चर कर सकता है, ना वो कल्टीवेट कर सकता है, ना उसको प्रोसेस कर सकता है, ना सेल कर सकता है, ना परचेस कर सकता है, ट्रांसपोर्ट, स्टोर, हर एक प्रकार का वो जो कुछ ड्रग्स है, नारकोटिक ड्रग्स, उस चीज़ को मना है, तो वही इसके तहत यहाँ पे बताया गया। नारकोटिक कंट्रोल ब्यूरो यहाँ पे फॉर्म किया जाएगा, ये इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। देन इंडिया इज ऑल्सो इसका सिग्नेटरी है, ठीक है। U UN single convention narcotic drug 1961 का इंडिया इसका सिग्नेटरी है, तो ये आपको पता होना चाहिए। ड्रग्स से रिलेटेड है, ठीक है, कि ड्रग्स यहाँ से वहाँ ना फैले, कुछ भी ना हो। NDPS 1985 had put in the place according the aforesaid spirit of UN convention के तहत इसको प्लेस कर रख के गया है। तो ये सारी चीज़ थी I R के अंदर जो हमने देखी। अब देखिए कुछ प्लेसेस से न्यूज़ है, तो ये छोटा सा आपके लिए है, इसको मैं पढ़ाऊंगा नहीं क्योंकि ये आपके लिए कि क्या करना है। मैं पीडीएफ पीपीटी को टेलीग्राम में शेयर कर दिया करूँगा, तो वहाँ आप उसे डाउनलोड कर सकते हैं। देखिए कुर्लिस आइलैंड कहाँ है, आपको क्या करना है, देखिए ये कभी आपसे मे बी क्वेश्चन आ जाए तो आ जाए, लेकिन ऐसा कभी नहीं पूछेंगे। आपको क्या रखना है, कुर्लिस आइलैंड कहाँ है, आप प्लेस को सर्च कीजिए, गूगल में जाइए, कुर्लिस को सर्च कीजिए और एक बार उसको, एक दो बार उसको देखिए कहाँ है, इसके आसपास का रीजन क्या है, आपको ये देखना है, ठीक है। वाडी रम कहाँ है ये आपको देखना है, ठीक है। ग्रीन जोन इराक कहाँ है ये आपको देखना है, ठीक है। न-, नटूना आइसलैंड कहाँ है ये आपको देखना है। तो कमेंट सेक्शन में ये सारी चीज़ें बताना है आपको, ये चीज़ कहाँ कहाँ है, जैसे कि न-, नाइटूना आइसलैंड जो है इंडोनेशिया के अंदर ही। तो अगर आप लोग, अ, वाकई में सर्च करते हैं, थोड़ा सा होमवर्क करते हैं, देखिए सारी चीज़ें अगर मैं यहीं दे दूंगा तो फिर मतलब नहीं रह जाएगा, आपको थोड़ा सा है, थोड़ी सी मेहनत करनी है। तो अगर ये चीज़ करते हैं तो आपको ज़रूर फ़ायदा होगा। और जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें, अ, होंगी मैं बता ही दिया करूँगा, जो भी न्यूज़ में है आप इन सारी चीज़ों को, अ, जो है जैसे कि थ्री सीज इनिशिएटिव हो गया इसके अंदर, और, अ, जो बाल्टिक कंट्रीज हो गई उनके बारे में आपको पता होना चाहिए, एड्रियाटिक सी हो गया, ठीक है, ब्लैक सी हो गया, तो ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए कहाँ है सबका मैपिंग। अगर आप कहेंगे अगर, अगर नहीं हो पा रहा है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए, मैं एक सेपरेट सेशन लेके आऊँगा जहाँ पे सारे इंपॉर्टेंट, देखिए सारी इंपॉर्टेंट जो न्यूज़ प्लेसेस थी न्यूज़ के अंदर उनको हम डिस्कस कर लेंगे। देखिए क्या होता है कि हमारा एम यहाँ पे ये नहीं कि हम बस vision ias का मटेरियल ख़त्म कर दें, बस हमारी तैयारी हो गई। हमारा एम है कि हम जो भी पढ़ें सॉलिड पढ़ें और ऐसी चीज़ को पढ़ें जिससे हमारा एग्ज़ाम क्वालिफाइड हो। हम एग्ज़ाम को क्वालिफाइड करना है, ना कि हमें मैगजीन को ख़त्म करना है। तो मैगजीन को ख़त्म करना हमारा, अ, मकसद नहीं होना चाहिए। हमको जो चीज़ जहाँ से मिल रही है उसको एक्सट्रैक्ट करना है, जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है उसको, उसको हमको पढ़ना है, उसको उस तरीके से पढ़ना है, ठीक है। तो आप कोशिश करिए, अगर ये चीज़ कर पाते हैं तो वेल एंड गुड, बहुत अच्छी बात है, नहीं तो मैं आप लोगों के लिए चीज़ कर सकता हूँ। एक, अ, न्यू लेक्चर लेके आऊँगा अलग से, जहाँ हम डिस्कस करेंगे। ठीक है, नेक्स्ट लेक्चर के अंदर हम ECONOMY डिस्कस करेंगे, फिजिकल पॉलिसी वगैरह जो भी चीज़ें हैं ये सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए thank you, thank you very much for the discussion. Lecture को शेयर करते रहिए, सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को, फटाफट लेक्चर को हर एक जगह शेयर कर दीजिए, लाइक कमेंट जो जो करना है वो कर दीजिए फटाफट। Thank you very much.